दोस्तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें रेलिवे के 1st AC, 2nd AC और 3rd AC के बीच में अंतर क्या होता है यह नहीं जानते और वो सोचते हैं कि 1st AC, 2nd AC और 3rd AC में सिर्फ किराय भर का फर्क होता है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं होता है बलकी अलग-अलग केटेगरी में किराय के साथ साथ अलग-अलग सुविदाय भी दी जाती है तो दोस्तो आईए जानते हैं कि इन में क्या अंतर है लेकिन उसके पहले मैं रिक्वेश्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक जरू कर दीजे तो आईए सुरू करते हैं दोस्तो रेलवे का फर्स्ट एसी सबसे महंगा क्लास होता है और इसका किराया भारत में चलने वाली एरलाइन्स के आम किराय से कम नहीं होता है यहाँ पूरा कोच एर कंडिसनर होता है और यहाँ सिर्फ मेट्रो पॉलिटन शहरों के चुनिंदा रूटों के लिए ही उपलब्द होता है आपको बता दे कि इस केटेगरी के कोच में कारपेट बिछा होता है और इस कोच में सोने के साथ साथ आपकी नीजी लगजरी की सुबिधाय भी उपलब्द होती है इसके अलावा कोच में मिलने वाला खाना भी काफी बहतर होता है दोस्तो बात करें, railway का second AC के बारे में तो ये भी कोच पूरी तरह से air conditioner होता है इसमें apple leg room होता है, परदे होते हैं और individual reading lamp भी होता है इस कोच में seat ये 6 sections में, 2 level में बटी होती है और 4 seat कोच की चोड़ाई में फैली होती है इसके अलावा 2 seat साइड में भी होती है privacy को maintain करने के लिए seat में परदा अलग से लगा होता है दोस्तो 3 AC दोस्तो ये कोच भी sleeping birth के साथ full air conditioning होता है हाला कि इसकी seat इस second AC की तरह ही होता है और इसमें पढ़ने के लिए किसी भी प्रकार का कोई lamp नहीं लगा होता है दोस्तो भारत में 3 AC कोच को पहले से और बहतर बनाने का प्रयाज किया जा रहा है दोस्तो आपको बता दे इसमें उपलब्द कराई जाने वाली सुविदाओ को आपके किराय में सामिल किया जाता है 3 AC क्लास में स्लीपर क्लास के मुकाबले इसमें थोड़ा ज्यादा इस्पेस होता है दोस्तो एक स्लीपर कोच में 72 या 3 सफर कर सकते हैं वहीं 3 AC कोच में सिर्फ 64 या 3 ही सफर कर सकते हैं और यहाँ slipper class के बाद railway का सबसे affordable class होता है दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए मिलते हैं आपसे next वीडियो में Thanks for watching this video